हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। मैं आशीष आज Nifty Bank निफ्टी का एनालिसिस करेंगे और जैसे कि आप लोग जानते हैं, रोज़ मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया मल्टीबैगर कंपनी सजेस्ट करता हूं। तो आज भी मैं आपके लिए एक अच्छी कंपनी लेके आया हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये देखिए आपके सामने अभी मैं बैंक निफ्टी का चार्ट खोल के रखा हूँ। बैंक निफ्टी में देखिए एक ग्रीन कैंडल बना है, एक बड़ा रेड कैंडल के बाद, मतलब ये हम लोगों को सिग्नल दे रहा है कि यहाँ पे एक हॉल्ट टाइप का बना है। यहाँ से यदि मार्केट घूमना चाहता है तो ये यहाँ से घूम सकता है, पर मुझे नहीं लग रहा है कि अभी ये इसका बॉटम है। अभी जब तक ये जो क्लोजिंग आया है बत्तीस हज़ार सात सौ तैंतालीस, ये जब तक क्लोजिंग तैंतीस हज़ार तीन सौ के ऊपर नहीं होता है तब तक हम इसे रिवर्सल नहीं मान सकते हैं, क्योंकि ये कभी भी इसी पॉइंट में आके ये जो आपका रेजिस्टेंस है यहाँ पे, एक मिनट मैं आपको मार्क करके दिखा देता हूँ। ये जो रेजिस्टेंस है ये पॉइंट से जब तक ये नहीं घूमेगा, बहुत बार ऐसा होता है कि ये पॉइंट को टच करके फिर से नीचे आ सकता है। ये जो पॉइंट है यहाँ एक बार ये टच करके नीचे भी आ सकता है। तो हम लोगों को थोड़ा केयरफुली यहाँ पे ट्रेड करना है, बाई साइड में ट्रेड नहीं करना है। सेल साइड में भी ऑलरेडी बहुत ही बड़ा स्टॉप लॉस हो जा रहा है। यदि आप सेल भी करोगे तो लॉजिकली आपका स्टॉप लॉस लगभग ये एरिया के आसपास आ रहा है, तो ये इतना बड़ा स्टॉप लॉस कोई नहीं लगाता, क्योंकि यहाँ पे यदि आप लोगों को स्टॉप लॉस लगाना पड़े पड़ता है तो आपको टारगेट उस हिसाब से नहीं मिलेगा। वन इस टू टू मिनिमम जो हम लोगों का रेशियो रहता है रिस्क रिवार्ड के हिसाब से, वो आपका यहाँ पे फुलफिल नहीं हो रहा है, तो वन इस टू टू नहीं आ रहा है। उस हिसाब से हम लोगों को यहाँ पे सेल साइड में भी कोई ट्रेड नहीं दिखता है। और यदि आप लोग बाई साइड में भी प्लान करेंगे तो बाई साइड में स्टॉप लॉस छोटा आ रहा है, पर इतना जो गिरावट आया है यहाँ पे, जब तक हम लोगों को निफ्टी या फिर बाहर के मार्केट में कोई भी स्टेबिलिटी नहीं दिख रहा है तब तक हम लोग यहाँ पे एक रिवर्सल का भी प्लान नहीं कर सकते हैं। ये एक छोटा ट्रेंड लाइन है, ट्रेंड लाइन का मैं मैं आपको पूरा ड्रॉ करके आज दिखाऊंगा। अब जस्ट देखिए कि ये एक डाउनवर्ड स्लोपिंग में था, अभी एक रिवर्सल आया, फिर डाउनवर्ड स्लोपिंग में चला गया है। अभी जब तक ये लेवल तैंतीस हज़ार तीन सौ के ऊपर जब तक ये सस्टेन नहीं करता है, एक वीकली क्लोजिंग मिनिमम आना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आपको लगेगा कि स्टॉप लॉस बड़ा हो जा रहा है, पर आपका टारगेट भी उस हिसाब से बहुत ही बड़ा आ रहा है। लगभग उनतालीस हज़ार का भी टारगेट आप लोगों को मिल रहा है, मतलब आठ हज़ार का यदि आपको टारगेट मिल रहा है और यहाँ पे आप लोगों को लगभग छः सात सौ पॉइंट का भी।
स्टॉप लॉस देना पड़ रहा है तभी ये सही ट्रेड है। छः सात सौ के जगह में आपको सात आठ हज़ार पोजिशनल मैं बोल रहा हूँ, पोजिशनल का ये ट्रेड है। जो टारगेट स्टॉप लॉस एंट्री में बता रहा हूँ सारा पोजिशनल है। इंट्राडे में आप इस हिसाब से मैं जब भी स्क्रीन के सामने होता हूँ तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भी अपडेट कर दूँगा, आप लोग उस हिसाब से भी ट्रेड कर सकते हैं। तो भी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे बैंक निफ्टी का छोटा टाइम फ्रेम, एक मिनट हम 15 मिनट में कर लेते हैं। ये देखिए 15 मिनट में लास्ट दिन एक इन्वर्टेड हैमर बना के पूरा गिरा और ये देखिए रेड हैमर रेड कैंडल बनाया, फिर जस्ट नेक्स्ट कैंडल में ही पूरा रिकवरी आ गया। आप लोगों को ध्यान में रखना है कि जब भी कोई बड़ा गिरावट होता है तो आप फॉलो सेलिंग के लिए वहाँ पे ट्रेड मत लीजिए, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे बहुत ही अच्छा खासा गिरावट हो चुका है। तो उस हिसाब से आपको यदि फिर से सेल साइड में प्लान कर रहे हैं तो आप लोगों का पॉसिबिलिटी है कि ट्रेड ट्रैप हो सकता है, आप लोगों का स्टॉप लॉस कट सकता है, या फिर जो लोग स्टॉप लॉस गलत जगह में भी लगाते होंगे उन लोगों का भी बहुत ही बड़ा लॉस हो जाता है। तो आप लोगों को यहाँ ये सारा चीज़ ध्यान में रखना है। देखिए यहाँ पे ये रिकवर तो हो गया पर कहीं जा नहीं पाया, इसी के अंदर ही पूरा दिन काट दिया। एक लगभग चैनल के टाइप का है, आप यदि सीधा भी ड्रॉ करते हो तब भी देखिए ये सीधा चैनल है, स्ट्रेट चैनल में अभी बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है और Nifty Bank निफ्टी से थोड़ा ज़्यादा वीक है। मैं आपको निफ्टी का भी चार्ट दिखा देता हूँ। ये देखिए निफ्टी का चार्ट, निफ्टी का 15 मिनट सेम है, बैंक निफ्टी में जैसा बना इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं है। एक देखिए कंटिन्यू सेल ऑफ के बाद रेंज में ट्रेड किया। अभी मैं आपको इसका डेली दिखा देता हूँ। ये देखिए डेली, डेली में देखिए बैंक निफ्टी ये कैंडल के ऊपर आके क्लोजिंग दिया है, पर निफ्टी यहाँ पे दे नहीं पाया। एक डोजी टाइप का कैंडल बनाया है और जब तक ये डोजी ये कैंडल के ऊपर क्लोजिंग नहीं आता है 15,400 और सबसे सेफ ट्रेड रहेगा 15,600, 600 के ऊपर यदि निकलता है तो आप लोग वहाँ पे आंख बंद करके बाई कर सकते हैं। मुझे नहीं लग रहा है कि ये और एक नया टॉप बनाएगा। ये जो टॉप बना था यहाँ पे, ये जो टॉप बना था, मुझे लग रहा है कि अभी ये टॉप कटने का चांसेस है और यहाँ पे ज़्यादा वक्त नहीं बिताएगा। I think कि यहाँ पे रिवर्सल हो सकता है। आप लोगों को एक अच्छा चाल आने वाले दिनों में दिखा सकता है, क्योंकि चौतरफा चारों और वर्ल्ड के यूरोप मार्केट में भी सेल ऑफ आया है, अमेरिका मार्केट में भी सेल ऑफ हुआ है, एशियन मार्केट में भी बहुत जगह में सेल ऑफ हुआ है।
तो उस हिसाब से आपको कोई भी इतना ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया। तो आपको हम लोगों के मार्केट में बहुत ही अच्छा रिटर्न आने वाले दिनों में दे सकता है। और जो जो स्टॉक्स अच्छी स्टॉक्स है, अच्छी कंपनी है, उसमें मैं आपको आ, कौन से कौन से स्टॉक में पोजीशन बनाना है आने वाले दिनों में मैं आपको इन्फॉर्म करता रहूँगा। मेरे चैनल में जो लोग नए हैं प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा अपना टेलीग्राम का भी आईडी दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहाँ पे भी जाके सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको कोई भी नया स्टॉक के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन हो तो आपको मिल सके। तो अभी इसको एक बार हम लोग सिक्सटी मिनट में देखते हैं। ये देखिए सिक्सटी मिनट्स सिक्सटी मिनट में देखिए पूरा एक ग्रीन रेड कैंडल बनाया डोजी टाइप का, दिन भर उसी रेड कैंडल के अंदर ही बिता दिया। सिक्सटी मिनट में भी वीक दिख रहा है, मतलब कोई भी ऐसा रिवर्सल नहीं हुआ है। अभी मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया कंपनी रिकमेंड करता हूँ। आपको कंपनी में यदि ट्रेड लेते हैं आपको अच्छा रिटर्न आने वाले दिनों में दे सकता है। कंपनी का नाम है पीएम इंडस्ट्री। देखिए बहुत ही अच्छा रिकवरी हुआ है और ये देखिए वॉल्यूम भी बहुत ही अच्छा तगड़ा वॉल्यूम आया है। और डेली के हिसाब से भी इसमें डेली और वीकली में बहुत ही बढ़िया पैटर्न बन रहा है। फेम आपको एक अच्छा कंपनी साबित हो सकता है आपके पोर्टफोलियो के लिए। बहुत ही बड़ा भी टारगेट आ रहा है, लगभग 1500-1600 के आसपास पे टारगेट आ रहा है। 1120 का भाव चल रहा है। और कल के दिन मुझे लग रहा है कि एक छोटा रेड कैंडल यदि भी बनाता है और उसमें वॉल्यूम नहीं आता है तो आप लोग उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो that's all my friends, thank you for watching. जो लोग नए हैं प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लीजिए। Thank you.